प्यारे बच्चों, आज हम बहुपद के शून्यक जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल्स के बारे में पढ़ेंगे। तो बहुपद के शून्यक क्या हैं? किसी बहुपद एफ एक्स के लिए यदि f k is equal to zero हो तो के बहुपद का शून्यक कहलाएगा। मतलब किसी बहुपद में यदि चर राशि का मान रखने पर उस बहुपद का मान, चर राशि का कोई मान रखने पर उस बहुपद का मान शून्य हो जाता है तो चर राशि का वह मान उस बहुपद का शून्य कहलाएगा। जैसे देखिए इसमें f x is equal to x plus one एक बहुपद है हमारे पास, इसमें x is equal to minus one रखें तो ये देखिए x की जगह में माइनस वन रखा, f minus one is equal to ये minus one plus one is equal to zero, तो x is equal to minus one रखने पर इस बहुपद x प्लस वन का मान शून्य हो रहा है। इसका मतलब x is equal to minus one इस बहुपद का एक शून्यक हो जाएगा। इसी प्रकार दूसरा एग्जाम्पल देखिए, p x is equal to x square minus four में यदि हम x is equal to two रखें तो ये हो जाएगा p two, p two is equal to two square minus four is equal to two का स्क्वायर हो गया four minus four is equal to zero. तो यहाँ भी जो है x is equal to two रखने पर इस बहुपद का मान शून्य हो रहा है। इसका मतलब x is equal to two जो है इस बहुपद का एक शून्य हो जाएगा, शून्यक हो जाएगा, जीरोज हो जाएगा। अब देखो x is equal to minus two रखने पर इस बहुपद में तो ये देखो माइनस माइनस टू का square minus four is equal to four minus four is equal to zero. तो ये देखिए x is equal to two और x is equal to minus two रखने पर इस बहुपद का मान शून्य हो रहा है। अतः x ये x is equal to two और माइनस टू इस बहुपद के दो शून्यक हो जाएँगे। इससे हमारे पास ये निष्कर्ष निकलता है कि किसी बहुपद के अधिक से अधिक उतने ही शून्यक हो सकते हैं जितनी उस बहुपद की घात होती है। अर्थात जितनी घात का वह बहुपद होगा उसके मैक्सिमम अधिकतम उतने ही शून्यक होंगे। अगर कोई तीन घात का बहुपद है तो उसके तीन शून्यक होंगे अधिकतम। अगर कोई दो घात का बहुपद है, मतलब द्विघात बहुपद है, तो उसके अधिकतम दो शून्यक होंगे। और अगर कोई रैखिक बहुपद है, एक घात वाला बहुपद है, तो उसके अधिकतम एक ही शून्यक होगा। अब देखिए इसमें थोड़ा सा कभी-कभी एक नंबर का सवाल आपको पूछा जाता है, किसी बहुपद के शून्यकों का ज्यामितीय अर्थ। तो देख लीजिए बहुपद एफ एक्स के ज्यामितीय एक्स को आलेख आलेख को एक्स अक्ष जिन बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है उन बिंदुओं के भुज या एक्स निर्देशांक बहुपद एफ एक्स के शून्यक के रूप में जाने जाते हैं। जैसे ये देख लीजिए ये एक बहुपद का आलेख खींचा है मैंने, माने ये रैखिक बहुपद है। तो ये रैखिक बहुपद है, ये रैखिक बहुपद एक्स अक्ष को केवल एक बिंदु पर काट रहा है तो इसका एक शून्यक हो जाएगा। मतलब कोई बहुपद एक्स अक्ष को जितने बिंदुओं पर काटेगा, उतने जितने बिंदुओं पर काटेगा वो कटान बिंदु जो हैं उसके शून्यक हो जाएँगे। यहाँ पर देखिए दूसरा, ये ये आलेख खींचा गया है, ये परवलय के आकार का है, द्विघात बहुपद का जब हम आलेख खींचते हैं तो परवलय के आकार में आता है पैराबोला। तो यहाँ देखिए ये पैराबोला, ये परवलय जो है, ये आलेख जो है एक्स अक्ष को दो बिंदुओं पर काट रहा है, ए और बी, तो इसके दो शून्यक हो जाएँगे। ये देख लीजिए, ये तीसरी आकृति में देखो, ये स्ट्रेट लाइन आ रही है एक्स अक्ष के समानांतर। ये जो ग्राफ खींचा गया है, आलेख खींचा गया है, ये एक्स अक्ष के समानांतर आ रहा है। इसका मतलब ये जो है इसको, ये आलेख जो है एक्स अक्ष को कहीं भी प्रतिच्छेद नहीं करता है, कहीं भी नहीं काटता है। इसका मतलब इसका कोई शून्यक नहीं होगा, अर्थात इसके शून्यकों की संख्या शून्य है। इसमें देखिए, इसमें ये आलेख जो है एक्स अक्ष को तीन बिंदुओं पर काट रहा है, वन टू थ्री, तीन बिंदुओं पर प्रतिच्छेद कर रहा है, तो इसके तीन शून्यक हो जाएँगे। ये आलेख देखिए, ये एक्स अक्ष को वन टू थ्री, चार बिंदु, तीन बिंदुओं पर काट रहा है, तो इसके भी तीन शून्यक हो जाएँगे। ये आलेख देखिए, ये पैराबोला आ गया, फिर द्विघात बहुपद का आलेख आ गया, तो ये जो है एक्स अक्ष को कहीं भी नहीं काट रहा है, तो इसका कोई शून्यक नहीं होगा, कोई जीरो नहीं होगा। ये आपको आ जाना चाहिए। इसमें प्रश्नावली दो दशमलव दो है, दो दशमलव एक है, इसको आप स्वयं लगा देंगे। इसी तरह के क्वेश्चन है उसमें, और कभी-कभी एक नंबर में पूछा जाता है ये, ये आप ध्यान रखेंगे। अब आइए, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुपद के शून्यकों और गुणांकों में संबंध कैसे स्थापित करेंगे, इसको थोड़ा सा हम देख लेते हैं। देखिए, रैखिक बहुपद ए एक्स प्लस बी का एक शून्यक माइनस बी अपॉन ए होता है। कैसे होता है ये देखो, A x plus B is equal to zero कर दिया, A x is equal to minus B कर दिया, तो x is equal to minus B upon A आ गया। तो इसका मतलब अगर ए एक्स प्लस बी में एक्स की जगह में माइनस बी अपॉन ए रखें तो ए एक्स प्लस बी का मान शून्य हो जाता है, अर्थात ए एक्स प्लस बी का एक शून्यक माइनस बी अपॉन ए होता है। ये रैखिक बहुपद का शून्यक है। इसी प्रकार ये देखो, यहाँ पर ध्यान दें कि ये ए क्या है, ए और बी अचर पद हैं और एक्स जो है चर राशि है, तो ए जो है एक्स का गुणांक है और बी अचर पद है यहाँ पर। तो कुल मिला के ए और बी यहाँ पर वास्तविक संख्याएँ हैं।
अब आइए द्विघात बहुपद के शून्यकों और गुणांकों में संबंध कैसे स्थापित करेंगे। तो माना ये मान लिया हमने कि माना अल्फा बीटा द्विघात बहुपद f x is equal to a x square plus b x plus c, जहाँ a is not equal to zero, a b c वास्तविक संख्याएं हैं के शून्यक हैं। अल्फा और बीटा इस द्विघात बहुपद के शून्यक हैं। तो x माइनस अल्फा और x माइनस बीटा बहुपद एफ एफ एक्स के गुणनखंड हो जाएंगे। देखिए अल्फा बीटा जो है एक यूनानी अक्षर हैं, तो इनको शून्यकों शून्यकों को हम अल्फा और बीटा से व्यक्त करते हैं। तो देखिए अगर x माइनस अल्फा और x माइनस बीटा इस बहुपद द्विघात बहुपद के गुणनखंड है, इसका मतलब इनका गुणा जो है इस द्विघात बहुपद के बराबर हो जाना चाहिए। जैसे 10 के दो गुणनखंड है, माना दो गुणा पाँच, तो दो और पाँच का गुणन गुणनफल जो है दस के बराबर हो जाना चाहिए। यहाँ देखिए इसको हम लिख सकते हैं a x square plus b x plus c is equal to k into x minus alpha into x minus beta, जहाँ के क्या है एक अचर है, is equal to x minus alpha x minus beta को गुणा किया x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta, फिर के से अंदर गुणा कर दिया k x square minus k into alpha plus beta into x plus k alpha beta. अब इधर और इधर हम एक्स स्क्वायर एक्स के गुणांकों और अचर पदों की तुलना तुलना करेंगे। यहाँ एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर का गुणांक के है, यहाँ एक्स स्क्वायर का गुणांक ए है, तो a is equal to k आ गया। यहाँ x का गुणांक b है, यहाँ x का गुणांक देखिए minus k into alpha plus beta है, तो b is equal to minus k into alpha plus beta, और c की जगह में यहाँ के अल्फा बीटा बीटा है, तो c is equal to k into alpha beta. तो यहाँ से अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू निकालेंगे, alpha plus beta is equal to minus b upon k, और के जो है ए के बराबर है, तो के की जगह में ए रख लिया, तो alpha plus beta is equal to minus b up b upon a. और यहाँ से देखिए अल्फा बीटा की वैल्यू निकाली हमने, alpha beta is equal to c upon k, और के जो है ए के इक्वल में है तो के की जगह में ए रख दिया तो alpha into beta is equal to C upon A. तो इस प्रकार शून्य शून्यकों का योग alpha plus beta is equal to minus B upon A माने माइनस एक्स का गुणांक, बी क्या है एक्स का गुणांक, अपॉन ए माने एक्स स्क्वायर का गुणांक, और शून्यकों का गुणनफल अल्फा इंटू बीटा बराबर सी अपॉन ए माने अचर पद बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक। ये आप नोट करते रहेंगे।